आजकल तो सब का रेट बहुत जादा महेंगा वह रहे हैं वही तो दिनसी का और सब्जीक का जो भी बलो तो बहुत तो पर हो गया और हम से कहां उसको कम करने का पहला सोचना चाहिए कैसे कम करेंगा और हमारा जैसे मिदल क्लास लोगों को बहुत अच्छा होगा और इस बार तो बस प्री तो शिर्फ लेडिज लोगों को रखा है एट लिस्ट हम लोगों को आदा 50% में गोशित किया तो अच्छा लगता है इस बार सिद्रा मया जी आउरेक बर सीमों कर बजेट बंदन कर रहे हैं लेकिन करनाटक के बहुत प्राब्लम्स है जो पेटल के दा में गयास है अभी जो सबजी तरकारी रेशन से उनके प्राइस बहुत हई हो गए है अगर हम मार्केट में एक हजार उपे लेकर गए तो भी एक थेला बरकर राशन नहीं आ रहा लेकिन इस बजेट में बहुत निर्खशे कर रहे हैं कि जादा हम क्या भी मार्केट में गए तो सबके प्राइस लोड़ा कम हो जाए पेट्रोल, डीजल, तरकारी, बीरेशन, अभी घर चलाने का बहुत प्राब्लम होता है इसलिए उससे ही जादा बोले तो फार्मर्स को आगे रखकर कुछ फार्मर्स के लिए करते हैं अने एम्प्लाइमेंट के लिए कुछ करते हैं करनाट का स्टेट बजेट आज हो रहा ना, यूद को बहुत ये करना है सिद्रामयज को एक हमारा में पैज, तमाटर, तरकारी का और मिडल क्लास फेमली लोगों को अभी बिजली का रेट बढ़ाया वो कम करना, नहीं तो बिजली का आप बोलते 200 उनिट फ्री है मगर उन्हों 500-500 रुपे ज्यादा दे रहे हमारे को अभी बिल पहला 300-300 रुपे आता था, अभी 800-600-700 रुपे आ रहा मतलब उसमें क्या भी नहीं है, डिस्कॉंटेट वो क्या तो वो परिहार डूणना हो और यूद को काम दिलाना, बहुत प्रावेट सेक्टर से काम निकाल रहे हैं, उसको आप परिहार डूणना, गौवर्मिट का, बहुत लोग, बहुत सेक्टर में, बहुत समाजा कर लेना, PWD, इरिगेशन डिपन्ट, बहुत जाब है, वो उसको क्या तो करके भरती लेना ह झाल, बहुत से काम धी झाल, ऊ